प्रदेश में अनलॉक होने के साथ ही शराब की दुकानें खोलना शिवराज सरकार के लिए मजबूरी बन चुकी थी। जहां एक तरफ शराब की दुकानों को लेकर विरोध हो रहा था, तो वहीं दूसरी तरफ विधायक आकाश विजयवर्गीय ने इसे बड़ी बुराई बताया है और कहा कि यह रेवेन्यू के लिए जरूरी है। कोरोना काल में जहां आम आदमी की जेब ढीली हो गई, तो वहीं इसका सीधा असर सरकार के खजाने पर भी पड़ा है और यही कारण रहा कि सरकार ने अनलॉक होते ही सबसे पहले शराब की दुकानों के ताले खुलवाए हैं। वहीं इसे लेकर विधायक आकाश विजयवर्गीय की माने तो शराब एक बड़ी बुराई है, बावजूद इसके सरकार के लिए दुकान खोलना मजबूरी है। वहीं सरकार इस और भी प्रयास कर रही है कि कैसे प्रदेश को शराबखोरी से मुक्ति दिलाई जा सके।
देखिए, हम सब जानते हैं कि शराब एक बीमारी है, बुराई है, बहुत बड़ी बुराई है सामाजिक, और सबकी इच्छा है कि वो बंद हो। माननीय मुख्यमंत्री जी उस दिशा में काम भी कर रहे हैं, मगर अभी जिस प्रकार का आर्थिक परिप्रेक्ष्य है, सरकार को लोगों के लोगों का ध्यान रखने के लिए अर्थ की आवश्यकता पड़ रही है। काम धंधे थोड़े कम चल रहे हैं, टैक्सेस कम आ रहे हैं और कोविड के इलाज के लिए खर्चा बहुत लग रहा है। तो कहीं ना कहीं से अभी टेम्पररीली पैसों की व्यवस्था जल्दी जल्दी हो जाए, इसका प्रयास करती है सरकार, तो इसलिए ये छूट दे रखी है। मगर माननीय शिवराज सिंह चौहान जी अल्टीमेटली इस प्रदेश में से शराब बंद हो इसके लिए प्रतिबद्ध हैं और जल्द ही आप उसके परिणाम भी देखेंगे।
बहरहाल अब देखने वाली बात तो यह होगी कि अनलॉक के साथ साथ प्रदेश में शराब बिक्री को लेकर उठ रहे सवालों का सामना शिवराज सरकार कैसे करती है। Bureau report, MP news, Indore.